कंप्यूटर का पिता जो है दोस्तों वो चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? चार्ल्स बेबेज को। कंप्यूटर को ऑन और ऑफ करना क्या कहलाता है? कंप्यूटर को ऑन ऑफ करना कहलाता है booting. C A D, C A D का पूरा नाम क्या है? कंप्यूटर एडेड डिजाइन। पहले से चल रहे कंप्यूटर को रिस्टार्ट करना कहलाता है रीबूटिंग। और रीबूटिंग भी कौन सी? वार्म रीबूटिंग। कंप्यूटर का डेटा संख्याओं में रहता है दोस्तों, मैंने बताया था ना, कंप्यूटर का डाटा जीरो और एक की फॉर्म में रहता है। कंप्यूटर के माइक्रो प्रोसेसर को माइक्रोचिप कहा जाता है। तो कंप्यूटर का जो माइक्रो प्रोसेसर है उसको माइक्रोचिप कहा जाता है। टेली प्रोसेसिंग का प्रयोग कौन सी पीढ़ी के कंप्यूटरों में हुआ दोस्तों? तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों में। ट्रैक बॉल, ट्रैक बॉल एक किस प्रकार का डिवाइस है? तो ट्रैक बॉल हो गया, जॉयस्टिक हो गया, माउस हो गया, ये जो है एक पॉइंटिंग डिवाइस है। सीडी का पूरा नाम क्या है? कॉम्पैक्ट डिस्क है। डीवीडी, डीवीडी जो है ना दोस्तों वो एक ऑप्टिकल डिस्क है। डीवीडी फुल फॉर्म क्या होती है? Digital versatile disc. मदरबोर्ड पर एक सिस्टम बस होता है जो सीपीयू को कंप्यूटर के अन्य भागों से जोड़ता है। सिस्टम बस क्या होता है दोस्तों? मैंने आपको बताया था ना, कंप्यूटर के अंदर जो वायरें होती है ना, मतलब जो तारें होती हैं विभिन्न प्रकार की, उनको क्या कहा जाता है? उनको बस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बस कहा जाता है। तो मदरबोर्ड के ऊपर एक सिस्टम बस होता है जो सीपीयू को कंप्यूटर के अन्य भागों से जोड़ता है। मशीनी स्तर के प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के लिए कंप्यूटर की ज़रूरत नहीं होती, कंपाइलर की। तो ये दोस्तों कंपाइलर की ज़रूरत ही हमें क्यों पड़ेगी जब मशीनी स्तर के प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है? कंपाइलर तो हाई लेवल लैंग्वेज को चेंज करेगा ना। ईमेल एड्रेस के दो मुख्य भाग होते हैं, एक तो यूज़र नेम और एक होता है डोमेन नेम। ध्यान रखना, ईमेल एड्रेस के दो मुख्य भाग यूज़र नेम और डोमेन नेम होते हैं। एप्लीकेशंस का प्रयोग कंप्यूटर पर विभिन्न तरह के कार्यों को करने के लिए किया जाता है। तो एप्लीकेशंस का प्रयोग जैसे कि एम एस एक्सेल हो गया दोस्तों, ये भी एक प्रकार की एप्लीकेशन है, ये एप्लीकेशन है, इसका प्रयोग कंप्यूटर में किया जाता है। फोटोशॉप जो है वो फोटोग्राफी से संबंधित एक सॉफ्टवेयर है जिसका उपयोग फोटोग्राफ को आकर्षित बनाने के लिए किया जाता है। एम एस वर्ड जो है वो दोस्तों डॉक्यूमेंट्स से संबंधित सॉफ्टवेयर है। किससे संबंधित? डॉक्यूमेंट्स से संबंधित। माइक्रो प्रोसेसर का प्रयोग जो है वो चौथी पीढ़ी के कंप्यूटरों में किया गया था। कौन सी पीढ़ी के? चौथी पीढ़ी के। कंप्यूटर के जो इंटरनल मेमोरी होती है ना दोस्तों, इंटर आंतरिक स्टोरेज जो होती है कंप्यूटर की, उसको क्या कहा जाता है? प्राथमिक स्टोरेज भी कहा जाता है। फर्मवेयर क्या है? फर्मवेयर एक तरह का प्रोग्राम है, यह कंप्यूटर निर्माण के समय ही कंप्यूटर के अंदर डाला जाता है। और फर्मवेयर क्या है दोस्तों? एक तरह का प्रोग्राम होता है। पहली पीढ़ी के कंप्यूटर में वैक्यूम ट्यूब डाला जाता था दोस्तों। आरनेट एक क्या है? आरनेट एक कंप्यूटर नेटवर्क है।
कंप्यूटर स्क्रीन पर ब्लिंक करने वाले प्रतीक को क्या कहते हैं दोस्तों? उसको कहते हैं कर्सर। माउस का कर्सर देखा होगा आपने। Dot as E D U edu domain नाम शिक्षा के लिए किया जाता है। डोमेन नेम का मतलब होता है दोस्तों जो लास्ट के अंदर नहीं होता, dot E D U. Dot com का प्रयोग व्यापारिक वेबसाइटों के लिए किया जाता है। जैसे कि हम कोई भी वेबसाइट खोलते हैं तो डॉट कॉम लिखते हैं, तो व्यापारिक वेब वेबसाइटों के लिए किया जाता है। Dot O R G organisation के लिए किया जाता है। जैसे कि हमारी गवर्नमेंट है दोस्तों, इंडिया हरियाणा की गवर्नमेंट, वो क्या प्रयोग करती है? डॉट जी ओ वी, तो ये गवर्नमेंट के लिए किया जाता है। Dot I N, dot I N का मतलब है कि ये इंडिया के लिए, भारत के लिए प्रयोग किया गया है। डॉट यू एस डोमेन का प्रयोग संयुक्त राज्य अमेरिका के लिए किया जाता है। डॉट यू के का प्रयोग ब्रिटेन के लिए, डॉट जे पी का प्रयोग जापान के लिए, डॉट ए यू का प्रयोग ऑस्ट्रेलिया के लिए किया जाता है। विश्व की सबसे ज़्यादा उपयोग की जाने वाली वेबसाइट जो है वो गूगल है। अलेक्सा रैंक विश्व में वेबसाइट की रैंक देखने के लिए किया जाता है। एलेक्सा रैंक, तो विश्व में वेबसाइट की रैंक को देखने के लिए क्या रैंक है? Alexa rank. भारत में सबसे पहले सिक्किम ने इंटरनेट पर टेलीफोन डायरेक्टली डायरेक्टरी उपलब्ध करवाया। तो दोस्तों इंटरनेट पर टेलीफोन डायरेक्टरी किसने उपलब्ध करवाई? सिक्किम राज्य ने। बाइनरी नंबर का आधार कितना होता है? दो। एस्काई का पूरा नाम American standard code for information interchange. CPU को कंप्यूटर का दिमाग कहा जाता है। सीपीयू का पूरा नाम होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। कंप्यूटर की सभी जो गणनाएं होती है वो सीपीयू में होती है। कंप्यूटर में किसी शब्द की लंबाई जो है वो बिट में मापी जाती है। कंपाइलर जो है वो उच्च श्रेणी की भाषाओं को निम्न श्रेणी की भाषा में बदल देता है। उच्च श्रेणी की भाषाएँ जो है वो इंसानों के समझ में नहीं आती। निम्न श्रेणी की भाषाएँ जो है वो मशीन की भाषाएँ आती है जो मशीनों के समझ में आती है, मतलब कंप्यूटर के समझ में आती है। वायरस जो है वो एक प्रकार के प्रोग्राम होते हैं जिन्हें कंप्यूटर को हानि पहुंचाने के लिए बनाया जाता है। कंट्रोल प्लस पी शॉर्टकट का उपयोग पेज को प्रिंट करने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस एस शॉर्टकट का उपयोग किसी डॉक्यूमेंट को सेव करने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस ए शॉर्टकट का उपयोग पेज पर उपस्थित सभी टेक्स्ट, इमेज, वीडियो आदि को सेलेक्ट करने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस सी शॉर्टकट का उपयोग किसी सेलेक्टेड कंटेंट को कॉपी करने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस एक्स का प्रयोग किसी सेलेक्टेड कंटेंट को कट करने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस वी का प्रयोग कॉपी या कट किए गए कंटेंट को पेस्ट करने के लिए किया जाता है।
कंट्रोल प्लस एन का प्रयोग, शॉर्टकट का प्रयोग नया डॉक्यूमेंट या नए, नई फाइल बनाने के लिए किया जाता है। कंट्रोल प्लस ओ का प्रयोग उपयोग की गई फाइल या डॉक्यूमेंट को ओपन करने के लिए किया जाता है। और एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है control plus Z. Control plus Z का मतलब होता है दोस्तों, हमने कोई ऑपरेशन किया है और उसको अनडू करना है, वापस बैक आना है, तो कंट्रोल प्लस जेड से हम वापस आ सकते हैं। रैम का पूरा नाम रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। सुपर कंप्यूटर सबसे ज़्यादा पावरफुल होता है। हाइपरलिंक जो होता है ना, वो किसी भी वेब पेज का पता होता है। सेंट्रल कंप्यूटर को डम्ब टर्मिनल कहा जाता है। सेंट्रल कंप्यूटर को क्या कहा जाता है? Dumb terminal. स्टोरेज डिवाइस के मुख्य फोल्डर को रूट डायरेक्टरी कहा जाता है। तो स्टोरेज डिवाइस के मुख्य जो फोल्डर है ना दोस्तों, उसको रूट डायरेक्टरी कहा जाता है। किसी फाइल को इंटरनेट से अपने कंप्यूटर में सेव करने को डाउनलोड कहते हैं। किसी फाइल को अपने कंप्यूटर से इंटरनेट पर सेव करने को क्या कहते हैं? अपलोड। तो देखिए दोस्तों, हमारे फ़ोन के अंदर कोई फाइल है, कंप्यूटर में है, अगर हम उसको यूट्यूब पर क्या करते हैं, अपलोड करते हैं। अगर कोई फाइल को हम सेव करते हैं तो उसको क्या कहते हैं? डाउनलोड करना। विंडोज़ कंप्यूटर पर स्लाइड शो बनाने के लिए, तो स्लाइड शो बनाने के लिए किसका प्रयोग होता है? एम एस पावर पॉइंट का। एम एस ऑफिस सबसे ज़्यादा ऑफिस सॉफ्टवेयर, सबसे ज़्यादा प्रचलित ऑफिस सॉफ्टवेयर है। इसके अलावा लिब्रे ऑफिस भी एक प्रचलित ऑफिस सॉफ्टवेयर है जो कि फ्री है, ये फ्री में मिलता है दोस्तों गूगल प्ले स्टोर से। मोडेम का जो संबंध होता है वो फ़ोन की लाइन से होता है। ए एल यू का पूरा नाम अर्थमेटिक और लॉजिक यूनिट होता है। ए एल यू जो है वो सी पी यू का ही एक भाग है। कंप्यूटर का सी पी यू मदरबोर्ड से जुड़ा होता है। किसी प्रोग्राम को चित्र के रूप में प्रदर्शित करना उसका फ्लो चार्ट कहलाता है। मल्टीमीडिया वेबसाइट विकसित करने के लिए सबसे जो प्रचलित भाषा है वो है दोस्तों जावा। कौन सी भाषा है? जावा। हॉटमेल के निर्माता कौन थे? हॉटमेल के निर्माता थे शब्बीर भाटिया। ये इस तरह के प्रश्न जरूर से जरूर पूछे जाते हैं दोस्तों। डब्ल्यू ए का पूरा नाम क्या है? तो ये है wireless access point. Wireless access point. किसी सॉफ्टवेयर को टेस्ट करने वाले वर्जन को उसका बीटा वर्जन कहते हैं। क्या कहते हैं? Beta version. इंटेल कंपनी के संस्थापक कौन थे? बॉब नोई और गॉर्डन मुरे है। कंप्यूटर की गणना मानव के दिमाग से भी तेज होती है, लेकिन मानव दिमाग की तरह कंप्यूटर नहीं सोच सकता भाई। डेस्कटॉप पब्लिशिंग का विकास मैकिनटोश कंपनी ने किया। किस कंपनी ने? मैकिनटोश। डीटीपी की फुल फॉर्म क्या होती है? डेस्कटॉप पब्लिशिंग। मैकिनटोश कंपनी ने इसका विकास किया। भारत का सबसे तेज कंप्यूटर एक्का है, इसको टाटा ग्रुप ने बनाया। कौन सा है दोस्तों? एक्का है सबसे तेज सुपर कंप्यूटर। आधुनिक कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? एलन ट्यूरिंग को माना जाता है। भारत की सिलिकॉन वैली किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है दोस्तों बेंगलोर को। इंटरनेट को इंफॉर्मेशन हाईवे भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इंफॉर्मेशन हाईवे। भारत में सबसे पहले कंप्यूटर वायरस कहाँ पर पाया गया था? तो चेन्नई के अंदर कंप्यूटर वायरस पाया गया। दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना बिल गेट्स ने की थी। भारत का सिलिकॉन राज्य, भारत का सिलिकॉन राज्य की बात हो रही है दोस्तों तो कर्नाटक को कहा जाता है। भारत का सबसे पहले ग्रामीण साइबर केंद्र, ग्रामीण साइबर केंद्र कहाँ पर बनाया गया? उत्तर प्रदेश में बनाया गया। रोम का पूरा नाम रीड ओनली मेमोरी होता है। सबसे पहले डिजिटल कंप्यूटर का विकास अमेरिका में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? अमेरिका में हुआ था सबसे पहले डिजिटल कंप्यूटर का विकास। टी थ्री ए विश्व का सबसे तेज कंप्यूटर है, तो उसका क्या नाम है? टी थ्री ए। कोबोल का पूरा नाम क्या है? Common business oriented language. K I P K I P S जो है वो पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटरों से संबंधित है, मतलब फाइव जी के जो कंप्यूटर है ना, फिफ्थ जनरेशन के कंप्यूटर, उनसे संबंधित है के I P S. चौथी पीढ़ी के कंप्यूटरों को आधुनिक कंप्यूटर कहा जाता है। अभी वर्तमान में चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर है। फ्लॉपी डिस्क के एक सेक्टर में, फ्लॉपी डिस्क के एक सेक्टर में 128 बाइट होते हैं। यूनिवैक जो है वो पहली पीढ़ी का कंप्यूटर है। यूनिवैक जो कंप्यूटर है दोस्तों वो पहली पीढ़ी का कंप्यूटर है। पंच कार्ड प्रोसेसिंग के जनक डॉक्टर हिरमन हेलेरिथ है। चिप्स के निर्माण में सेमीकंडक्टर का प्रयोग किया जाता है। आईसी जो होती है ना, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप, इसके निर्माण में किसका प्रयोग किया जाता है? तो ये सेमीकंडक्टर का प्रयोग किया जाता है। विश्व में सबसे ज़्यादा कंप्यूटर अमेरिका देश में है। कहाँ पर? अमेरिका में। संकर कंप्यूटर एनालॉग तथा डिजिटल दोनों से मिलकर बने होते हैं। संकर का मतलब होता है दोस्तों मिक्स। तो मिक्स जो कंप्यूटर होते हैं ना वो किससे बने होते हैं? एनालॉग कंप्यूटर भी होते हैं उसके अंदर और डिजिटल भी होते हैं। वर्ल्ड वाइड वेब का जनक किसे कहा जाता है? टिम बर्नर्स ली को कहा जाता है। कंप्यूटर प्रोग्राम बनाने के लिए सबसे जो उपयुक्त भाषा कौन सी है? संस्कृत भाषा सबसे उपयुक्त है दोस्तों। किसी फोल्डर के अंदर की फोल्डर को सब फोल्डर या सब डायरेक्टरी कहते हैं। कोई फोल्डर है और उसके अंदर भी एक फोल्डर है तो उसको सब फोल्डर या सब डायरेक्टरी कहते हैं। भारत में सबसे पहले सी ब्रेन नामक वायरस पाया गया था। कौन सा? सी ब्रेन नामक वायरस।
लिनक्स क्या है? लिनक्स एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है और ये दोस्तों एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। माउस एक इनपुट डिवाइस है। जिन यंत्रों की सहायता से हम कंप्यूटर को आंकड़े देते हैं वह यंत्र इनपुट डिवाइस कहलाते हैं। जिन यंत्रों की सहायता से कंप्यूटर अपनी गणनाएँ हमें डेटा देता है उन यंत्रों को आउटपुट डिवाइस कहते हैं। मॉनिटर, प्रिंटर, स्पीकर इत्यादि जो है वो आउटपुट डिवाइस है। Keyboard, mouse, touchpad, touch screen इत्यादि जो है दोस्तों वो इनपुट डिवाइस है। कंट्रोल यूनिट कंप्यूटर के सभी भागों में सामंजस्य स्थापित करता है। कौन? Control unit. करे जो है दोस्तों वो क्या है? ये एक सुपर कंप्यूटर है। माउस को क्या कहा जाता है? Point and draw device. Exam में पूछा जाएगा किसे पॉइंट एंड ड्रा डिवाइस कहा जाता है, तो ये कहा जाएगा माउस को। रैम में स्थित डाटा जो होता है वो टेम्परेरी होता है, जबकि रोम के अंदर परमानेंट डाटा होता है। कंप्यूटर में यूपीएस का कार्य बिजली चले जाने के बाद कंप्यूटर को बिजली की आपूर्ति करना होता है। मोडेम का वास्तविक नाम क्या है? मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर। वेब पेजों के संग्रह को क्या कहा जाता है दोस्तों? वेबसाइट कहा जाता है। किसको? वेब पेजों के संग्रह को। भारत का सुपर कंप्यूटर परम कहाँ पर बनाया गया था? पुणे में बनाया गया था। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर द्वारा स्ट्रोक से अक्सर प्रिंट होता है। स्ट्रोक से समझ सकते हो ना दोस्तों, जैसे कि एक टाइपिंग मशीन होती है उसके अंदर जैसे जैसे टाइपिंग स्ट्रोक लगते हैं उसी प्रकार से डॉट मैट्रिक्स जो प्रिंटर होता है ना, इसके अंदर भी स्ट्रोक लगते हैं, वही से अक्सर प्रिंट होता है। आठ लगातार बिटों की श्रेणी को क्या कहा जाता है? बाइट कहा जाता है। आधुनिक डिजिटल कंप्यूटरों में द्विआधारी अंक बाइनरी नंबर का प्रयोग किया जाता है। टास्क बार जो होता है वो स्क्रीन के बॉटम मतलब नीचे स्थित होता है। ईमेल का प्रयोग संदेश का आदान प्रदान करने के लिए किया जाता है। भारत में इंटरनेट की शुरुआत जो हुई थी दोस्तों वह 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को हुई थी। एक एम बी में एक हज़ार चौबीस के बी होते हैं, ध्यान रखना है। पाइथन जो है वो एक हाई लेवल लैंग्वेज है। चुंबकीय डिस्क पर, चुंबकीय डिस्क जो होती है ना दोस्तों, जो मेमोरी होती है उस पर आयरन ऑक्साइड की एक परत होती है। C D ROM, C D ROM जो है ना दोस्तों वो एक इनपुट डिवाइस है। सुपर कंप्यूटर इस दुनिया में सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर है। बिना कंप्यूटर से जुड़ने वाले डिवाइस को क्या कहा जाता है? वायरलेस डिवाइस कहा जाता है। जी यू आई का पूरा नाम क्या है? Graphical user interface. किसी डॉक्यूमेंट में बदलाव करना क्या कहलाता है? एडिटिंग कहलाता है। प्रोसेस्ड डाटा मतलब जो हमने इनपुट दी और उसकी प्रोसेसिंग हो गई तो उस डाटा को क्या कहा जाता है? आउटपुट कहा जाता है। माइक्रो प्रोसेसर चौथी पीढ़ी के कंप्यूटर में प्रयोग हुए। सबसे पहले, सबसे पहली उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा जो है वो फोर्ट्रन है। मशीनी लैंग्वेज में न्यूमेरिक कोड का प्रयोग होता है। न्यूमेरिक मतलब वही जीरो वन का प्रयोग होता है।
माउस का आविष्कार सन उन्नीस में डगलस एंजलबर्ट ने किया था। वाईफाई का पूरा नाम जो है वो होता है दोस्तों wireless fidelity, wireless fidelity. Blog एक तरह की वेबसाइट है जहां ब्लॉग बनाने वाला व्यक्ति अपना विचार प्रकट करता है। तो ब्लॉग क्या होता है दोस्तों? एक प्रकार की वेबसाइट है ब्लॉग। डिजिटल कॉम्पैक्ट डिस्क का आविष्कार किसने किया था? तो ये किया था जेम्स रसेल ने, जेम्स रसेल ने। सीडीएमए का पूरा नाम क्या होता है? Code division multiple access. Floppy disk का आविष्कार किसने किया था? एलान सुगर्ट ने किया था। इंटरनेट का आविष्कार किसने किया था दोस्तों? विंटन सर्फ ने। यहाँ पर कर्फ नहीं होगा, विंटन सर्फ ने इसका प्रयोग किया था। हाइपर टेक्स्ट का आविष्कार किसने किया था? तो ये किया था टेड नेल्सन ने। किसने? टेड नेल्सन ने 1960 में। आईएसीएन का पूरा नाम क्या है? Internet corporation for assigned names and numbers होता है। इस समय विश्व का सबसे तेज कंप्यूटर आईबीएम रोड रनर है। आईबीएम का पूरा नाम क्या है? International business machine. Bharat का सुपर कंप्यूटर कब बनाया गया था? 1980 में बनाया गया था। विश्व की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी कौन सी है? तो ये है दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट। कंप्यूटर का आईसी जो है वो किससे बनाया जाता है? सिलिकॉन से बनाया जाता है। बाजार में बेचने के लिए सबसे पहला कंप्यूटर रेमिंगटन रेड कॉरपोरेशन नामक कंपनी ने बनाया था। किसने? Remington Rand corporation. मिलेनियम का अर्थ एक हज़ार वर्ष होता है। फिनेकल कोर नामक बैंकिंग सॉफ्टवेयर भारतीय सॉफ्टवेयर कंपनी इन्फोसिस ने बनाया है। फिनेकल कोर किसने बनाया है? भारतीय सॉफ्टवेयर कंपनी इन्फोसिस ने बनाया है। फोर्ट्रॉन प्रोग्रामिंग भाषा का पूरा नाम, फोर्ट्रॉन का पूरा नाम फॉर्मूला ट्रांसलेशन है। के I P S कहाँ की तकनीक है दोस्तों? ये एक जापान की तकनीक है। और किस पीढ़ी में किया जाता है? ये पांचवीं पीढ़ी के कंप्यूटर में। मिनी कंप्यूटर कौन सी पीढ़ी के कंप्यूटर है? तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटर है। एक किलोबाइट में कितने बाइट होते हैं? एक हज़ार चौबीस बाइट। एनालिटिकल इंजन कंप्यूटर का निर्माण किसने किया था? चार्ल्स बेवेज। तो चार्ल्स बेवेज को कंप्यूटर का पितामह कहा जाता है दोस्तों। और इसने कौन से कंप्यूटर का निर्माण किया था? एनालिटिकल इंजन। आधुनिक कंप्यूटर का निर्माण कब हुआ था? 1946 में। मैग्नेटिक डिस्क के अंदर सीक्वेंशियल का प्रयोग होता है। किसका? सीक्वेंशियल का प्रयोग। भारत का पहला कंप्यूटर युक्त डाकघर कौन सा था दोस्तों? नई दिल्ली में स्थित है। ओरेकल क्या है? ओरेकल एक डाटाबेस सॉफ्टवेयर है। जिस बिंदु पर डाटा कंप्यूटर में प्रवेश करता है उसे क्या कहते हैं? उसे टर्मिनल कहते हैं।
कंप्यूटर आउटपुट को क्या कहते हैं? सॉफ्ट कॉपी, जबकि प्रिंटेड आउटपुट को क्या कहते हैं? Hard copy. C D R W का पूरा नाम क्या है? Compact disc rewritable. Compact disc rewritable. विश्व का पहला कंप्यूटर किसे कहा जाता है दोस्तों? अबेकस को कहा जाता है। यह उपकरण गणना करने के लिए प्रयोग किया जाता था। एच टी एम एल का पूरा नाम क्या है? Hyper text markup language. H T M L का प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? वेब डिजाइनिंग में इसका प्रयोग किया जाता है। स्प्रेड शीट में जिस पॉइंट पर कॉलम और रो इंटरसेक्ट करते हैं उसे क्या कहते हैं? उसे सेल कहा जाता है। हार्ड डिस्क से डिलीट की गई फाइलें रिसाइकल बिन के अंदर चली जाती है। कहाँ चली जाती है? रिसाइकल बिन में। कीबोर्ड में फंक्शन की की संख्या कितनी होती है दोस्तों? बारह। मोबाइल में फ्लैश स्टोरेज उपकरणों का प्रयोग होता है। मोबाइल में कौन सी मेमोरी होती है? Flash storage. जंक ईमेल को क्या कहा जाता है? स्पैम ईमेल के नाम से भी जाना जाता है। आईसी का पूरा नाम क्या है? तो आईसी का पूरा नाम है इंटीग्रेटेड सर्किट चिप। आईसी का आविष्कार बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। आईसी का आविष्कार किसने किया था? जे एस किल्बी ने। किसने? जे एस किल्बी ने। ऐसी इंटरनेट सेवा जो उपलब्ध संसाधनों को मल्टीमीडिया इंटरफेस प्रवाद प्रदान करवाती है उसको क्या कहते हैं? वर्ल्ड वाइड वेब यानी डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। वेबसाइट को देखने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है दोस्तों? ब्राउज़र का प्रयोग किया जाता है। क्रोम वेब ब्राउज़र दुनिया का सबसे ज़्यादा प्रचलित ब्राउज़र है। इसके अलावा और भी ब्राउज़र है दोस्तों, वे कौन-कौन से हैं? तो वे है दोस्तों हमारे Firefox browser, Internet Explorer, Safari, UC browser, ये सभी के सभी वेब ब्राउज़र है। किसी वेब पेज पर कितने मार्जिन होते हैं? तो किसी वेब पेज पर चार मार्जिन होते हैं। अपनी स्थिति से हिलाए न जा सकने वाले मोडेम जो है उनको क्या कहते हैं? Fix modem. अपनी स्थिति से हिलाए ना जा सकने वाले मोडेम को फिक्स्ड मोडेम कहते हैं। कंप्यूटर प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग होते हैं सीपीयू के, एक तो एएलयू, एक कंट्रोल यूनिट और एक रजिस्टर। रजिस्टर जो दोस्तों ये मेमोरी बनाते हैं। कंप्यूटर प्रोग्रामिंग भाषा फोरट्रेन जो है वो विज्ञान के क्षेत्र में उपयोगी है। चार बिट के समूह को निब्बल कहा जाता है। एक निब्बल में चार बिट होते हैं। विश्व का सबसे पहला मोटर मोबाइल जो है वो मोटोरोला नामक कंपनी ने बनाया था। किसने? मोटोरोला नामक कंपनी ने। गूगल कंपनी के संस्थापक जो है दोस्तों वो है लैरी पेज। क्या नाम है उनका? Larry Page. फेसबुक कंपनी के संस्थापक कौन है? Mark Zuckerberg. विकीपीडिया के संस्थापक कौन है? तो ये है दोस्तों जिमी वेल्स। विश्व का पहला कंप्यूटर गेम विलियम हिगिनबोथम ने सन उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में बनाया था। किसने बनाया था? विलियम हिगिनबोथम ने। भारत में सबसे पहले कंप्यूटर 1955 में आया। अबेकस जो कंप्यूटर था उसका आविष्कार कहाँ पर हुआ था? चीन में हुआ था। एसएमएस का पूरा नाम क्या होता है? तो शॉर्ट मैसेजिंग सर्विस होता है। एमएमएस का पूरा नाम क्या होता है? मल्टीमीडिया मैसेजिंग सर्विस होता है। विश्व के सबसे पहले डिजिटल कंप्यूटर का क्या नाम था दोस्तों? तो ये नाम था यूनिवैक। क्या नाम था? यूनिवैक। वाल्व का प्रयोग यानी वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग पहली पीढ़ी के कंप्यूटर में होता था। दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर में किसका प्रयोग हुआ दोस्तों? ट्रांजिस्टर का प्रयोग हुआ। असेंबलर का क्या काम है? असेंबली भाषा को यंत्र भाषा यानी मशीनी भाषा में परिवर्तित करता है। विश्व का पहला कंप्यूटर नेटवर्क कौन सा था? तो वो था दोस्तों अर्पानेट को माना जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। कंप्यूटर की सभी प्रोसेसिंग कहाँ पर होती है? सीपीयू के अंदर होती है। भारत में निर्मित पहला कंप्यूटर का क्या नाम था दोस्तों? सिद्धार्थ। ईडीपी का पूरा नाम क्या है? ईडीपी का पूरा नाम है इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग। स्टोरेज की सबसे छोटी इकाई जो होती है वो बाइट होती है तथा सबसे बड़ी इकाई टेराबाइट होती है। डेटाबेस में किसको रखा जाता है? तो ये रखा जाता है दोस्तों डाटा को रखा जाता है। यूआरएल का पूरा नाम क्या होता है? Universal resource locator. OCR का पूरा नाम क्या होता है? Optical character recognition. ऑपरेटिंग प्रणाली के बिना, ऑपरेटिंग सिस्टम अगर किसी के अंदर नहीं होगा दोस्तों तो उसके बिना कोई भी कंप्यूटर बूट नहीं कर पाएगा। डिजिटल घड़ी में एम्बेडेड कंप्यूटर होता है। एम्बेडेड का मतलब उसके भीतर ही फिट होता है, छोटी सी चिप। पास्कल जो है वो एक क्या है? वो एक कंप्यूटर के प्रोग्रामिंग की भाषा है। माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना बिल गेट्स और पॉल एलन ने मिलकर कब की थी? 1975 के अंदर। वर्तमान कीबोर्ड की संरचना, जो कीबोर्ड, जो वर्तमान कीबोर्ड है ना दोस्तों, वो कौन सा है? QWERTY type keyboard, QWERTY type keyboard कहते हैं इसको। इसकी संरचना किसने की थी? क्रिस्टोफर लोथम शोल्स ने ये तैयार किया था। जीएसएम का पूरा नाम क्या होता है? Global system for mobile communication.